जै मात अदी आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल किटकेट स्टोरीज पर हार्दिक स्वागत हैं। आज रस्पान कीजिए श्री दुर्गा कवच पाठ का। कहा जाता है कि संसार में जितने भी कवच पाठ हैं उन सभी में श्री दुर्गा कवच पाठ सबसे उत्तम होता है। और मादुर्गा का ये कवच संसार के सभी 18 पुराणों में सबसे अधिक शक्तिशाली कवच माना जाता है। कहा जाता है जो भी भक्त श्रद्धा के साथ इस कवच का पाठ कर लेता है फिर उसे कभी किसी प्रकार का कोई भय नहीं रहता। मारकंडे रिशी के नुसार श्री दुर्गा कवच का पाठ इसनान करके किसी आसन पर बैठ कर पूर्व दिशा की और मुह करके ही करना चाहिए इस पाठ को जो भी व्यक्ति नवरात्री के दिनों में नियमित रूप से करता है मादुर्गा उनकी हर प्रकार से रक्षा करती है महर्शी मारकंडे जी बोले हे पिताम है संसार में जो गुप्त हो और जो मनिश्यों की सब प्रकार से रक्षा करता हो और जो आपने किसी को आज तक बताया ना हो वह कवच मुझे बतलाईए तब श्री प्रहमा जी कहने लगे अत्यंत गुप्त और सब प्रानियों की कवच मुझे से सुनो प्रथम शैल पुत्री दूसरी प्रहमचारनी तीसरी चंद्रगंटा चौती कूश्मांडा पांचवी इसकंदमाथा छटी कात्याहिनी सात्वी कालरात्री आठवी महागौरी तथा नवी सिद्धी दात्री यह देवी की नौमूर्थिया हैं और यही उसको कभी भी हानी नहीं होती रण में उसके लिए कोई भी आपति नहीं होती और ना उसे किसी प्रकार का दुख्या डर ही होता है यह देवी जिसने शृद्धा पुर्वक्त तुम्हारा इस्मिलन किया है उसकी व्रधी होती है और जो तुम्हारा चिंतन करते हैं उनकी त संदे रक्षा करने वाली हो सामुंडा प्रेथ पर वाराही भैसे पर रौदरी हाथी पर वैशनवी करूड पर अपना आसन जमाती है माहेश्वरी बैल पर कौमारी मोर पर और हाथ में कमल लिये विश्णु प्रिया लक्षमी जी कमल के आसन पर विराजती हैं बैल पर बैठी वी इश्वरी देवी ने श्वेत रूप धारन कर रखा है और सब प्रकार के आभुशरों से विभूशित प्रामी देवी हंस पर बैठती हैं और इस प्रकार यह सब देवियां सब प्रकार के योगों से युक्त और अनेक प्रकार के रत्म धारन किये हुए हैं भक्तों की रक्षा के लिए संपुन देवियां रत में बैठी तथा क्रोध में भरी हुई दिखाई देती हैं तथा शंक चक्र गदा शक्ती हल और मुसल खेटक और तुमर पर्शू तथा पाश भाला और त्रिशूल एवं उत्तम शारंग आदी शस्त्रों को देत्यों के नाश के लिए और भक्तों की रक्षा करने के लिए और देपताओं के कल्यान के लिए धारन किये हुए हैं हे महारादरे अत्यंत घोर पराकरम महान बल और महान उत्साह वाली देवी तुमको मैं नमस्कार करता हूँ हे देवी तुमारा दर्शन दुडलब हैं तथा आप शत्रों के भई को बढ़ाने वाली हैं हे जग्दंभिके मेरी रक्षा करो पूर्व दिशा में एंध्री मेरी रक्षा करे अगनी कोण में अगनी शक्ती दक्षिन में बाराही देवी नरत्य कोण में खटक धारनी देवी मेरी रक्षा करे। ब्रहमणी उपर की ओर से मेरी रक्षा करे। और वैशनवी देवी नीचे की ओर मेरी रक्षा करे। और इसी प्रकार शव पर बैठी चामुंडा देवी दसों दिशाओं में मेरी रक्षा करे। जया देवी आगे विज्या पीछे की ओर अजिता ब देवी रक्षा करें और यश्यस्विनी देवी मेरी भोहों का संग्रक्षन करें भोहों के मध्धिभाग में त्रिनेता नथुनों की यमघंटा देवी रक्षा करें नेत्रों के मध्धि में शंखनी देवी और द्वारवासिनी देवी कानों की रक्षा करें कापोलों की कालि प्रदेश की रक्षा करें। दंडनी दोनों हाथां की और अंविका देवी समस्त अंगुलियों की रक्षा करें। पूर्ण करने वाली महाबला देवी दोनों जंखाओं की रक्षा करें। विंद्यवासनी दोनों घुटनों की और तैजसी देवी दोनों पावों के प्रिस्ट भाग की श्री धरी पावों की उंगलियों की तलवासनी तलवों की द्रिस्ट कराली देवी नखों की उर्ध्व केशनी केशों की बागेश्वरी वानी की रक्षा करें। रुमा वलियों के छिद्रों की कौवेरी और पचा की बागेश्वरी देवी रक्षा करे। पारवती देवी रक्त मज्जा वसा मांस हड़ी की रक्षा करे। काल रातरी आतों की रक्षा करे। मुक्टेश्वरी देवी पित्त की पद्मावती कमल कोश की चूडा मडी कफ की रक्षा करे। ज्वाला मुखी नसों के जल की रक्षा करे। अभेत्या देवी शरीर के सब जोडों की रक्षा करे। ब्रह्मानी मेरे वेर की। शत्रेश्वरी छाया की और धर्मधारनी मेरे एहंकार मन दथबुद्धी की रक्षा करे। प्राण, अपान, समान, उदान और ब्यान की वजरहस्ता देवी रक्षा करे। कल्यान शोबना मेरे प्राणु की रक्षा करे। रस, रूप, गंध, शब्द और इस पर्ष इन विश्यों का अनुभव करते समें योगिनी देवी मेरी रक्षा करे। तथा मेरे सत्वगुन, रजोगुन और तमोगुन की रक्षा नारैनी देवी करें, आयू की रक्षा वाराही देवी करें, पैश्नवी धर्म की तथा चक्रिनी देवी मेरे यश्की, किर्ती, लक्षमी, धन, विद्या की रक्षा करें, इंद्राणी मेरे शरीर की रक्षा करे और हे चंडिके आप मेरे पश्वों की रक्षा करिए महालक्ष्मी मेरे पुत्रों की रक्षा करे और भैर्वी मेरे पत्नी की रक्षा करे मेरे पत्की सुपता तथा मार्ग की शेमंकरी देवी रक्षा करे राजा के दर्बार में महालक्ष्मी तथा सब और व्यात रहने वाली विज्य देवी चारों ओर से मेरी रक्षा करें जो इस्थान रक्षा से रही थो और कवच में रह गया हो उसकी पापों का नाश करने वाली जैंती देवी रक्षा करें अपना शुक चाहने वाले मनुष्य को बिना कवच के एक पग भी कहीं नहीं जाना चाहिए क्योंकि कवच रखने वाला मनुष्य जहां जहां भी जाता है वहाँ वहाँ उसे अवशिधन लाब होता है तथा विजय प्रात्त करता है वह जिस अभीष्ट वस्तू की इच्छा रखता है वह उसको इस कवच के प्रभाव से अवश्य प्राप्थ होता है और वह इसी संसार में महा एश्वरी को भी प्राप्थ होता है इस प्रकार कवच धारी मनुष्य निर्भय होता है और वह तीनों लोकों में मानने होता है जीत सकता है तिथा अकाल मृत्यू से रहीत होकर सौ वर्षों तक जीवित रहता है उसकी लूता चम्रोग विस्पोटक आधिसमस्त व्यादियां समून नस्ठ हो जाती है और इस्थावर जंगम तथा कृत्रम विश्टूर होकर उनका कोई असर नहीं होता है तथा समस्त अभ रत्वी पर विचरने वाले भूचर नवचर जलचर प्राणी उपदेश मात्र से सिध्ध होने वाले निम्न कोटी के देवता जन्म के साथ प्रकट होने वाले देवता कुल देवता कंठ माला आधी डांकिनी शांकिनी अंतरिक्ष में विचरने वाली अत्यंत बल्वती भय कवच धारन किया हुआ है देखते ही भाग जाते हैं इस कवच के धारन करने से मान और समान बढ़ता है जो मनुष्य इस कवच का पाठ करके उसके पश्चात सब्त शती चंडिका पाठ करता है उसका यश्च जगत में फैलता है और जब तक वन परवत और कानन आदी इस भूम अंडल परिस्थित हैं तब तक यहां पुत्र पौत्र आदी संतांग परंप्रा पनी रहती है और फिर मृत्य होने पर ऐसा मनुष्य परंपद को प्राप्त होता है जो देवताओं के लिए भी कठिन है और अंत में सुन्दर रूप को धारन करके भगवान शंकर के साथ आन किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा